Sushant singh rajput की यात्रा महत्वाकांक्षा, प्रतिभा और लचीलेपन की एक मार्मिक कहानी है, जो उनके संघर्षों, उपलब्धियों और अंततः एक अप्रत्याशित क्षति से चिह्नित है, जिसने भारतीय फिल्म उद्योग को हिलाकर रख दिया। सुशांत का जन्म 21 जनवरी 1986 को Bihar के Patna में पांच भाई बहनों वाले परिवार में हुआ था। जब वह छोटे थे तब उनकी मां का निधन हो गया था और इस नुकसान ने उन्हें जीवन भर प्रभावित किया। अकादमिक रूप से प्रतिभाशाली छात्र सुशांत सातवें स्थान पर थे। अखिल भारतीय इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा और दिल्ली कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में Mechanical Engineering की पढ़ाई की। हालांकि प्रदर्शन कला के प्रति उनके प्यार के कारण उन्हें अभिनय और नृत्य के प्रति अपने जुनून को आगे बढ़ाने के लिए कॉलेज छोड़ना पड़ा। सुशांत मुंबई चले गए और श्यामक डावर की नृत्य अकादमी और बैरी जॉन की थिएटर कक्षाओं में शामिल हो गए। अभिनय और नृत्य के प्रति उनके समर्पण ने उन्हें प्रतिष्ठित राष्ट्रमंडल खेलों और फिल्मफेयर पुरस्कारों सहित विभिन्न कार्यक्रमों में पृष्ठभूमि नर्तक के रूप में स्थान दिलाया। टेलीविजन में उन्हें सफलता टीवी श्रृंखला किस देश में है मेरा दिल में प्रीत की भूमिका से मिली। हालांकि पवित्र रिश्ता में मानव के उनके किरदार ने उन्हें घर घर में लोकप्रिय बना दिया। सुशांत का किरदार ईमानदार और देखभाल करने वाला था। बेटे और पति ने पूरे भारत में दिल जीत लिया, जिससे उन्हें पहचान और पुरस्कार मिले। 2013 में सुशांत ने चेतन भगत के उपन्यास पर बनी फिल्म काई पो चे से बॉलीवुड में डेब्यू किया। पूर्व जिला स्तर के क्रिकेटर ईशान भट्ट के उनके किरदार को आलोचकों और दर्शकों ने समान रूप से सराहा। फिल्म की सफलता स्थापित हुई। उन्हें उद्योग में एक होनहार अभिनेता के रूप में देखा गया। उन्होंने कई लोकप्रिय फिल्मों में अभिनय किया, जिनमें शामिल हैं शुद्ध देसी रोमांस, एक रोमांटिक कॉमेडी जिसने उनकी बहुमुखी प्रतिभा को दिखाया। फिल्म पीके आमिर खान के साथ सहायक भूमिका में, जहां उन्होंने ध्यान आकर्षित किया। डिटेक्टिव ब्योमकेश बख्शी, एक पीरियड फिल्म जिसमें उन्होंने प्रतिष्ठित बंगाली जासूस की भूमिका निभाई। अपनी भूमिकाओं के प्रति सुशांत की प्रतिबद्धता स्पष्ट थी। वह प्रत्येक किरदार के लिए सावधानीपूर्वक तैयारी करने के लिए जाने जाते थे। उनका समर्पण M S Dhoni the untold story में सबसे उल्लेखनीय था, जो भारतीय क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी पर आधारित एक बायोपिक थी। सुशांत द्वारा निभाए गए धोनी के किरदार की व्यापक रूप से प्रशंसा की गई और फिल्म एक बड़ी व्यावसायिक सफलता बन गई। उन्हें स्टारडम तक पहुंचाया। उन्होंने धोनी की खेल शैली को पकड़ने के लिए व्यापक क्रिकेट प्रशिक्षण लिया, यहां तक कि उनके प्रतिष्ठित हेलीकॉप्टर शॉट को भी परफेक्ट किया।
एम एस का अनुसरण करते हुए धोनी, सुशांत जैसी फिल्मों में किया काम। राब्ता, एक पुनर्जन्म नाटक। केदारनाथ, सारा अली खान के सामने, जहां उन्होंने एक मुस्लिम कुली का किरदार निभाया था जो एक हिंदू तीर्थयात्री को बचाता है। छिछोरे कॉलेज के दोस्तों के पुनर्मिलन के बारे में एक हार्दिक कहानी, यह फिल्म दोस्ती और लचीलेपन के विषयों को छूती है और सुशांत की सबसे पसंदीदा फिल्मों में से एक बन गई है। उनकी अंतिम फिल्म दिल बेचारा मरणोपरांत रिलीज हुई थी और यह जॉन ग्रीन के उपन्यास the fault in our stars पर आधारित है। उनके प्रशंसकों ने फिल्म का जश्न मनाया, जिससे यह भारत में सबसे ज्यादा देखी जाने वाली डिजिटल रिलीज में से एक बन गई। अपनी सफलता के बावजूद सुशांत को फिल्म उद्योग में चुनौतियों का सामना करना पड़ा, खासकर भाई भतीजावाद और पक्षपात की गतिशीलता से निपटने में। रिपोर्टों से पता चला कि सुशांत को उनकी प्रतिभा के बावजूद अक्सर शीर्ष परियोजनाओं से बाहर रखा गया था। उन्होंने स्वीकृति और समर्थन पाने के अपने संघर्ष के बारे में साक्षात्कारों में खुलकर बात की। बाहरी लोगों के लिए चुनौतीपूर्ण माने जाने वाले उद्योग में इसने अन्य कारकों के साथ मानसिक स्वास्थ्य के साथ उनकी लड़ाई के बारे में अफवाहों को हवा दी। अपने पूरे करियर के दौरान सुशांत ने कई पुरस्कार जीते, जिसमें फिल्म फेयर के लिए नामांकन भी शामिल था। उन्हें एक जिज्ञासु दिमाग के रूप में जाना जाता था, जो खगोल विज्ञान, क्वांटम भौतिकी और साहित्य का आनंद लेते थे। विज्ञान में सुशांत की रुचि उनके निजी जीवन में दिखाई देती थी। उनके पास तारों को देखने के लिए एक दूरबीन भी थी और वे अक्सर सोशल मीडिया पर अपने विचार साझा करते थे। सुशांत की शिक्षा में भी गहरी रुचि थी और वह समाज को कुछ वापस देना चाहते थे। वह सुशांत चार एजुकेशन जैसी पहल में शामिल थे, जिसके माध्यम से उनका उद्देश्य युवा छात्रों को उनके सपनों को पूरा करने में मदद करना था। सुशांत अपने परिवार, विशेषकर अपनी बहनों के बहुत करीब थे। अभिनेत्री अंकिता लोखंडे, जिनसे उनकी मुलाकात पवित्र रिश्ता पर हुई थी, के साथ उनके रिश्ते को व्यापक रूप से प्रचारित किया गया था और सौहार्दपूर्ण तरीके से अलग होने से पहले दोनों कई वर्षों तक एक साथ थे। उनका अभिनेत्री रिया चक्रवर्ती के साथ भी नाम जुड़ा था। बाद में जीवन में 14 जून 2020 को सुशांत अपने मुंबई अपार्टमेंट में मृत पाए गए। उनके आकस्मिक निधन ने देश को झकझोर दिया और मानसिक स्वास्थ्य, भाई भतीजावाद और फिल्म उद्योग के दबाव के बारे में व्यापक चर्चा छिड़ गई। उनकी मृत्यु के आसपास की परिस्थितियों की व्यापक जांच हुई और उनके प्रशंसक उन्हें एक ऐसे अभिनेता के रूप में याद करते हैं जिन्होंने बाधाओं को तोड़ दिया और बाधाओं के बावजूद सफलता हासिल की।
Sushant singh rajput का जीवन अपार प्रतिभा, बौद्धिक जिज्ञासा और प्रामाणिकता की खोज का मिश्रण था। हालांकि उनकी यात्रा समय से पहले समाप्त हो गई, लेकिन उनका प्रभाव कायम है। युवा कलाकारों को प्रेरणा मिलती है जो उनके जुनून, उनके लचीलेपन और उनके ज्ञान की खोज को देखते हैं। काम, विशेषकर एम एस में धोनी और छिछोरे, दर्शकों के बीच गूंजते रहेंगे, उन्हें एक ऐसे सितारे की याद दिलाते रहेंगे जो थोड़े समय के लिए ही सही चमकता रहा।